तो दोस्तो जैसा कि आपको पता है कि 2019 के स्टार्टिंग में वीवो जिससे स्मार्टफून कमपनी के फून पर्चेस करने से पहले कस्टमर दो बार सोचते थे वीवो की स्मार्टफून के विक्री ऑफलाइन ज्यादा होती थी ओनलेन के मुकाबले क्योंकि दोस्तो वीवो अपने स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशन को बहुत ही लो रखता था और प्राइजिंग बहुत ही ज़्यादा हाई रखता था जिसके करण वीवो की स्मार्टफोन की बिकरी ओनलेन बहुत ही ज़्यादा कम थी बड़ दोस्तो अचानक से वीवो ने बहुत ही बड़ा decision लिया और Vivo ने अपना सबसे बहतरीन स्मार्टफोन mid range के लिए निकाला जो कि था Vivo Z1 Pro जो कि बहुत ही बहुत ही बहतरीन specification के साथ आया और दोस्तो उस टैम में वो पहला इसा स्मार्टफोन था जिसमें हमें Snapdragon के 712 का processor देखने को मिला था जो की बहुत ही shocking था हमारे लिए और उसके साथ ही दोस्तो सबसे आता shocking यह था कि उस स्मार्टफोन का price जो था वो 15,000 रूपिस के अंडर था दोस्तो किसी ने भी expect नहीं किया था कि स्मार्टफोन में देखने को मिले का Snapdragon के 712 का processor और इसकी pricing 15,000 रूपिस के अंडर रहने वाली है बट दोस्तो वीवो ने ऐसा किया जिसके वैसे दोस्तो वीवो के online market की पकड़ भी मजबूत हो गई और उसके बाद वीवो ने एक सी एक बैतरीन स्मार्टफोन लाता गया जैसे कि दोस्तो वीवो J2 Pro पहला इसा स्मार्टफोन होने वाला है जो कि आपको मिड रेंज के प्राइज में देखनी को मिलने वाला है जिसमें कि आपको Snapdragon 730G का processor 64 Megapixels का quad rear camera जैसा कि Realme XT Redmi Note 8 Pro में देखनी को मिला था और उसके साथी दोस्तो इस स्मार्टफोन में अपको 45W के fast charging का भी support देखनी को मिलने वाला है तो दोस्तो चलिए इस वीडियो में हम बात कर लेते इस स्मार्टफोन के बारे में कि क्या कुछ खास देखनी को मिलने वाला इस स्मार्टफोन में और क्या होने वाला इसका confirm है स्मार्टफोन को कितने प्राइंडिया में लौंच किया जाएगा तो दोस्तो स्टार्ट करते स्मार्टफोन की बिल्ड ओर वे इस design से दोस्तो Victorian वीवो 0Z Pro में आपको बहूत ली बैथरीन वो डिज़ाइन आपको quad rear camera का भी support देखने को मिलने वाला है और वहीं बात करें दोस्तों स्मार्टफोन के front side की तो दोस्तों स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाला 6.4 inch का एक full HD plus super AMOLED display जो की आने वाला एक full view display के साथ जैसा की Realme XT और Redmi K20 में हमें देखने को मिला था और उसके साथ ही दो दोस्तों full view display होने के विज़े से स्मार्टफोन में आपको एक pop-up selfie camera देखने को मिलने वाला है जो की 32 megapixel के camera के साथ आने वाला है और उसके साथ ही दोस्तों बात करें स्मार्टफोन की protection की तो दोस्तों front और back दोनों तरफ यह आपको Corning के Gorilla Class 5 का protection भी देखने को मिलने वाला इस स्मार्टफोन में और उसके साथ ही दोस्तों बात कर ले इस स्मार्टफोन की processor की तो दोस्तों स्मार्टफोन में देखने को मिलने वाला है Snapdragon 730G का processor जिसा की Redmi K20 में हमें देखने को मिला था बड़ दोस्तों स्मार्टफोन की pricing जो होने वाला है वो 15-16,000 रुपिस के रहने वाला है जैसा कि वीवर जट प्रो में हमें देखनी को मिले था एक बहुतози 14 को प्राइस न सब्सक्रांट 54 सब्सक्राब प्रामाइब देखनी वालाए 64 komplett camera का सपोर्वग मेरो काल जो की अने वाला प्राइमरी 64 MP Sony GW1 के सेंसर के साथ और उसके साथ ही यहाँ पर आपको 8 MP का एक अल्ट्रा वाइड एंगल लेंज जो की 111 डिगरी के फोटोज लेने में आपको हेल्प करेगा और उसके साथ ही 5 MP का एक माइक्रो लेंज और 2 MP का एक वेडर अपर देखने को मिलेगा इसे स्मार्टफौन में और वार्फट पालेंज्ज्द के दोस्तों इस स्मार्टफवन की प्राइज EX δेट की तो डूस्तों इस स्मार्टफवन का प्राइस रहने वाला है उसकी प्राइसिंग आपको 18-19,000 रुपी के करीबन दिखनी को मिल जाएगा और फाइनली बात करें दोस्तों स्मार्टफोन की रिलीज डेट की तो दोस्तों स्मार्टफोन को डिसमबर के महिने तक इंडिया में लॉंच किया जागा तो दोस्तों यहीं थी स्मार्टफोन के बारे में कुछ कंफर्म लीक्स और रुमर्स जो कि मैंने इस वीडियो में आपके सथ सेयर किया है तो उम्मीद करूंगा कि आपके यह वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करें कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब करें